Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema and welcome back with another video. This video is about New Metro City Gujar Khan. और इस वीडियो में स्पेसिफिकली इस सीरीज़ में मैं पूरे स्पेसिफिकली तमाम category plot wise size wise बताऊंगा कि उस प्लॉट में क्या Size है उनका, प्लॉट की डायमेंशन क्या है, construction का एरिया क्या है, construction के बायलॉज क्या हैं और ओवरऑल वो सजेस्टेड प्रोडक्ट है या सजेस्टेड प्रोडक्ट नहीं है। समराइज़ कर दूंगा एंड पे, ताकि अगर आप new metro city Gujar Khan में अभी इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं तो आपके पास एक पूरी कैटलॉग हो कि आप वहाँ से देख के ईजिली जज कर सकें कि हाँ आपको इन्वेस्टमेंट पे कितना रिटर्न Return on Investment मिलने के चांसेस हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जी पाँच मरला प्लॉट के Size पे। पाँच मरला का जो प्लॉट एक्सपेक्टेड है new metro city Gujar Khan में, उसके Size है पच्चीस बाय पैंतालीस। पच्चीस फीट यूं फ्रंट होगा उसका और पैंतालीस फीट यूं उसकी डेप्थ होगी। तो पच्चीस बाय पैंतालीस स्क्वायर फीट का जो आपका प्लॉट होगा, अगर यार्ड्स में बात करें या गज़ों में बात करें तो एक सौ पच्चीस गज। हमारी जो सिंध वाली बेल्ट है, जैसे इसमें कराची, हैदराबाद और सखर वाली बेल्ट है, वहाँ पे यार्ड्स या गज़ों में बात की जाती है। तो पाँच मरले का प्लॉट जो एक सौ पच्चीस गज का प्लॉट होगा, ये प्लॉट की डायमेंशन पच्चीस बाय पैंतालीस और यार्ड्स में एक सौ पच्चीस गज का प्लॉट होगा टोटल। अब बात करते हैं इसके सेकंड पॉइंट पे कि पाँच मरला प्लॉट पर अगर आप construction करते हैं तो आपको construction के बायलॉज क्या कहते हैं और RDA के रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के बायलॉज इस बारे में क्या कहते हैं, कितने एरिया पे आपको construction परमिसिबल है, कितना आपने covered area रखना है और आपके प्लॉट जो ओवरऑल बिल्डिंग की हाइट है पच्चीस बाय पैंतालीस के प्लॉट पे या पाँच मरला प्लॉट पे हाइट कितनी परमिसिबल है। अब अगर बात करें डायमेंशन के लिहाज से तो पच्चीस बाय पैंतालीस का प्लॉट अगर हम देखें तो इसमें टोटल जो covered area आपको अलाउड है वो आपका अस्सी परसेंट अलाउड है। यानी आपने सिर्फ पाँच फीट बैक साइड से और फाइव फीट फ्रंट से आपने सिर्फ जगह से फ्रंट और बैक एलिवेशन छोड़नी है, ये आपने स्पेस छोड़नी है फॉर वेंटिलेशन। बाकी स्पेस आपका covered area में काउंट होगा। जो पच्चीस बाय पैंतालीस का प्लॉट है इसमें से आप अस्सी परसेंट प्लॉट पे construction कर सकते हैं। बायलॉज ये कहते हैं रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के इसमें आप ग्राउंड प्लस वन इससे ऊपर की बिल्डिंग नहीं बना सकते, यानी आपको बेसमेंट अलाउड है, यानी आपको ग्राउंड फ्लोर अलाउड है और आपको फर्स्ट फ्लोर अलाउड है। ये तीन आपको अगर तकरीबन covered area की बात की जाए तो पर फ्लोर covered area तकरीबन वन थाउजेंड स्क्वायर फीट होगा, तकरीबन चार मरले आपका covered area बनेगा आपका पर फ्लोर, बेसमेंट में, ग्राउंड में और फर्स्ट में। और इसके अलावा आपको ममटी ऊपर जो वाटर टैंक और ममटी आपको सर्वेंट क्वार्टर, ये आपको ऊपर जो सेकंड फ्लोर है उस पर अलाउड है। ये हो गए बायलॉज के मुताबिक construction के बायलॉज। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि पांच मरला जब भी कोई सोसाइटी लॉन्च होती है तो इनिशियली जो सबसे डिमांडेड मोस्ट डिमांडेड प्रोडक्ट होता है उस प्रोडक्ट का नाम होता है पांच मरला प्लॉट। हमें जितनी भी कॉल्स आती है new metro city Gujar Khan के हवाले से, कोई भी सोसाइटी जब इनिशियली लॉन्च होती है तो सबसे पहली कॉल ये आती है कि पांच मरला का प्लॉट कितने का है। उसके बाद फिर बाकी चीज़ों के बारे में बाद में पूछा जाता है। अगर उनकी अवेलेबिलिटी के लिहाज से देखा जाए तो पांच मरला जब भी कोई सोसाइटी लॉन्च करती है तो इनिशियली पच्चीस तकरीबन पच्चीस बाय पैंतालीस के प्लॉट इनिशियली साठ परसेंट के आसपास सोसाइटी के अंदर जो प्रॉपरली कैटेगरीज होती हैं उनमें फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट रेशियो सिर्फ पांच मरला प्लॉट की होती है। उसकी वजह ही क्या है कि पाकिस्तान की एटी परसेंट पॉपुलेशन की वो ब्रैकेट में आता है, डिमांड ब्रैकेट में आता है। पाकिस्तान में चूंकि आपकी जो ओवरऑल सोसाइटी सोशियो इकोनॉमिक रेशियो देखा जाए तो पाकिस्तान में 70-80% पॉपुलेशन वो है जिसकी एक ही डिमांड होती है। पूरी ज़िंदगी काम करने के बाद, नौकरी करने के बाद या जॉब करने के बाद आपके एंड पे एक ही ख्वाहिश होती है कि पाँच मरला की शहर में छत मिल जाए। इससे ज़्यादा लोगों की ऐसा ऐसा पाकिस्तान सोसाइटी के मुताबिक कोई ख्वाहिश नहीं होती। तो पाँच मरला डिमांड में देखा जाए तो पाकिस्तान की एटी परसेंट पॉपुलेशन के डिमांडेड प्रोडक्ट है। इस प्रोडक्ट की इसलिए मार्केट में डिमांड बहुत ज़्यादा होती है। तो कोई भी सोसाइटी लॉन्च होती है तो गुजर खान की तरह तमाम सोसाइटियों में पहले पाँच मरला के प्लॉट सेल होते हैं। मैंने पाँच मरला के आपको प्राइस बता दी, और सॉरी Size बता दिया, डायमेंशन construction covered area बता दिया, थर्ड बता दिया कि कितने परसेंट लोगों की डिमांड होती है। अब फोर्थ नंबर पे ये आता है कि ये डिमांड तो डेफिनेटली एटी परसेंट लोगों की है, क्या इस पे इतना ही मार्केट में जल्दी ऑन भी या प्रॉफिट भी स्टार्ट होता है? तो इस बात में मैं थोड़ा सा इत्तेफाक नहीं करूँ, फिफ्टी फिफ्टी का रेशियो होता है। पांच मरला जो प्लॉट होता है ना, उसकी मार्केट में सप्लाई हमेशा ज्यादा, डिमांड ज्यादा होती है तो साथ साथ सप्लाई भी ज्यादा होती है। यानी कि अगर लेट से खरीदार उसके सौ प्लॉट, सौ लोग उसके पैसे लेके खड़े हुए हैं खरीदने के लिए, तो वहां पे अस्सी लोग बेचने वाले भी हैं, क्योंकि मार्केट में जब सोसाइटी लॉन्च होती है सिक्सटी परसेंट जो ओवरऑल सोसाइटी की total number of let society ने दस हज़ार प्लॉट लॉन्च करना है तो उसमें से छः हज़ार प्लॉट या पाँच हज़ार प्लॉट सिर्फ पाँच मरला के होंगे। तो उसमें अगर आप सोचें Return on Investment की रेशियो के बहुत अच्छी हो जाएगी तो ऐसा नहीं होता। हाँ, उसकी डिमांड ज़्यादा होती है, सप्लाई भी ज़्यादा होती है, तो फिर भी उस पर थोड़ा बहुत नॉमिनल प्रॉफिट स्टार्ट शुरू से ही हो जाता है, क्योंकि वो ज़्यादा डिमांडेड प्रोडक्ट होता है, तो मार्केट में डिमांड की वजह से वो थोड़ा सा एडवांटेज ले जाता है। जैसे आज की डेट में new metro city Gujar Khan में आपको पाँच मरला प्लॉट के साथ देखने को मिलता है कि पाँच मरला प्लॉट एक वाइड प्रोडक्ट है मार्केट में। इस वक्त जो पैंतालीस हज़ार, चालीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, तीस हज़ार इसके आसपास आपको प्रॉफिट में अवेलेबल है। बाकी प्रोडक्ट्स अभी लेवल पे अवेलेबल है। अब ये वाली जो प्रोडक्ट है ये प्रॉफिट में क्यों है कि जब सोसाइटी ने लॉन्च की प्रोडक्ट, अपनी इनिशियली प्रोडक्ट्स लॉन्च की मार्केट में, तो किसी को खुला माल तो दिया नहीं, खुला मतलब खुली रेशो तो देनी माल के बेचने के लिए plots की, एक लिमिटेड क्वांटिटी थी platinum dealers के पास भी। मैं अगर टू बी प्रिसाइज एक सौ आठ प्लॉट थे टोटल जो सोसाइटी ने अपने टॉप सेलर्स को, यानी जो प्लेटिनम सेल्स पार्टनर थे उनको प्रोवाइड किए थे। अब एक सौ आठ plots में से रेशियो देखी जाए तो पचास प्लॉट जो थे वो बनते थे आपके तकरीबन पांच मरला के प्लॉट। ये इनिशियल category के Size बता रहा हूँ जो इनिशियल फेज में लॉन्च किए गए थे उसके लिहाज से। अब उस पर प्रॉफिट जनरेट हुआ तो इसका मतलब मार्केट में सबसे ज़्यादा हाईली डिमांडेड प्रोडक्ट है। जैसे मैंने स्टार्ट में बात की कि पाकिस्तान की अस्सी परसेंट आबादी के साथ, अस्सी परसेंट आबादी पांच मरला के साथ अपने आप को कनेक्ट करती है, इसलिए उसकी डिमांड जो है रेशियो ज़्यादा होती है। तो अगर मुझसे कोई पूछे कि पांच मरला के प्लॉट में इन्वेस्ट करना चाहिए लॉन्ग रन में, छः महीने, एक साल और दो साल। अब ये तीसरा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है इस वीडियो में कि पांच मरला के Size को देखा जाए तो आपको उसमें कितनी इन्वेस्टमेंट की जो ड्यूरेशन है उसको कितनी रखनी चाहिए, आया छः महीने, आया एक साल या दो साल। पांच मरला प्लॉट को देखी जाए तो मेरे ख्याल से उसकी रेशियो जो है वो एज टाइम ड्यूरेशन पे डिपेंडेंट नहीं होती। उसकी वजह यह है कि अभी पांच मरला के प्लॉट जब इनिशियली लॉन्च किया गया था तो रेट था उन्नीस लाख नब्बे हज़ार, राउंड ऑफ करके बीस लाख रुपया रेट था पांच मरला प्लॉट का। पांच मरला प्लॉट में प्रॉफिट मिला लें तकरीबन तीस हज़ार रुपया, तो तकरीबन आपका बीस लाख, सवा बीस लाख आज का मार्केट का रेट है पांच मरले का। छह महीने बाद क्योंकि सोसाइटी ने इसका अगस्त में बैलेटिंग ऑफर की हुई है और इसका जब पोजीशन अगले छह महीने में ऑफर हो जाएगा तो सेक्टर वन में किसी block में पांच मरला का प्लॉट आता है तो डेफिनेटली जब उसका जल्दी पोजीशन ऑफर होगा तो जब उसकी मार्केट में डिमांड जो है वो बीस लाख तो नहीं रहेगी उस वक्त। उस वक्त डिमांड जाहिर सी बात है पच्चीस लाख छब्बीस लाख तक जाएगी। तो छह महीने में अगर आपकी सबमिटेड अमाउंट देखें, टोटल आपको दो साल का टाइम मिलता है, यानी तकरीबन आपको छह क्वार्टर्स का टाइम मिलता है पे करने का।
सॉरी आठ क्वार्टर्स का टाइम मिलता है इंस्टॉलमेंट्स पे करने का। अब आठ क्वार्टर्स के टाइम में आपने तकरीबन छः महीने बाद अगर बैलेटिंग से पहले तकरीबन आपका थर्टी परसेंट से थर्टी फाइव परसेंट प्लॉट का पेड होगा, तो थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट बीस लाख की अमाउंट जो बनती है वो बनता है सात लाख रुपया। अगर सात लाख के ऊपर आपको छह लाख रुपए का प्रॉफिट आ जाता है छह महीने बाद, तो आपको जो Return on Investment बनता है वो बनता है टू हंड्रेड परसेंट, यानी साल का तकरीबन आपका दो सौ परसेंट Return on Investment बनता है। छह महीने का आपका Return on Investment हंड्रेड परसेंट बनता है। आपके डिपॉजिट अमाउंट के साथ अगर आपका प्रॉफिट कैलकुलेट करें आज से छह माह बाद, एक साल बाद अगर देखें इस रेशो को, तो एक साल बाद सोसाइटी जाहिर सी बात है ज़्यादा डेवलप्ड होगी, ज़्यादा फ्लरिश होगी, मार्केट में ज़्यादा नाम होगा। जीटी रोड के ऊपर अभी सोसाइटी लॉन्च नहीं हुई और जितना तकरीबन आई थिंक तीन से चार किलोमीटर का फ्रंट है वहाँ पे सोसाइटी ने लाइटनिंग का बंदोबस्त कर दिया है, प्रॉपरली रोड को वाइट कर दिया है, वहाँ पे ग्रीनरी, हॉर्टिकल्चर, इस तरह की चीज़ें हैं उस पर काफ़ी फोकस किया है। हेड ऑफिस जो अपना बनाया है वो जो दुबई एक्सपो में पाकिस्तान का जो स्टॉल था उसी की तर्ज पे उसी डिजाइनर को लेके अपना हेड ऑफिस बनाया है। तो मार्केट में लॉन्चिंग से पहले new metro city Gujar Khan ने अपना नाम बना लिया है। इस रेशो को देखा जाए तो आप साल के अगर आप ड्यूरेशन में जाते हैं पाँच मरला का प्लॉट को लेके, तो बीस लाख का प्लॉट है पाँच मरला का, लेट से साल बाद आपका दस लाख पे हुआ होता है, तो दस लाख बाद एक्सपेक्टेड रेट जो मैं देख रहा हूँ मार्केट में वो उनतीस से इकतीस लाख के दरमियान में आपके होंगे। यानी उनतीस से इकतीस लाख के दरमियान ये है कि आपकी साल बाद रेशियो जो है वो भी तकरीबन उतनी ही बनेगी, लेकिन उसमें थोड़े नंबर ज़्यादा होंगे पेड अमाउंट की भी और Return Investment की भी। दस लाख अगर पेड है तो दस लाख के ऊपर आपको नौ से ग्यारह लाख रुपया प्रॉफिट आ रहा है। ये एक्सपेक्टेड मार्केट रेशियो है आपके पांच मरला प्लॉट की। थर्ड आपके साथ है दो साल आप जितनी इंस्टॉलमेंट प्लान है पूरा करते हैं उसके साथ अगर आपको देखते हैं तो आपको Return Investment कितना मिलेगा। कंसिडरिंग इन माइंड पाकिस्तान के इकोनॉमिक हालात, रुपए पे जो दबाव है इस वक्त वो उसको देखा जाए, तमाम चीज़ों को देखा जाए तो इंतहाई कम अमाउंट बनती है आपके। अगर डॉलर्स की अमाउंट में देखा जाए तो तकरीबन आपका जो प्लॉट बनता है new metro city Gujar Khan में आज की डेट में तकरीबन आठ हज़ार डॉलर का बनता है। अगर उसको रुपए में कन्वर्ट करें तो तकरीबन बीस लाख रुपए बनता है। अगर मैं considering in mind the dollar rate is two twenty five, अगर मैं इसको मद्देनजर रखूँ तो अगर आप दो साल बाद देखते हैं, दो साल बाद आपको एक्सपेक्टेड Return Investment जो है वो भी हंड्रेड से हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट के दरमियान होगा। एक्सपेक्टेडली दो साल बाद मार्केट में सोसाइटी की तरफ से तमाम प्लॉट डिलीवर हो चुके होंगे, उनका पोजीशन आ चुका होगा, प्रॉपरली हर एक चीज़ ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट करती होगी। और मोस्ट एक्सपेक्टेडली जो एक बहुत आने वाली बड़ी न्यूज़ आने वाली दुनिया आपको मिलेगी, खारियां रावलपिंडी मोटरवे, अगर ये इसका भी इनॉग्रेशन साथ हो जाता है तो new metro city Gujar Khan के बिल्कुल सामने खारियां का गुजर खान का इंटरचेंज बन रहा है, तो उसका बहुत ज़्यादा बड़ा बेनिफिट होगा new metro city Gujar Khan को। तो तब आप देखेंगे तो आपको पाँच मरला का प्लॉट रेडी फॉर पोजेशन मुकम्मल कैश पे तकरीबन मार्केट से चालीस से पैंतालीस लाख रुपए का मिलेगा। तो अगर आपने टोटल इंस्टॉलमेंट्स पे कर दी होंगी, आपकी बीस लाख इंस्टॉलमेंट्स हैं, आपने बीस लाख का बीस लाख पे कर दिया है दो साल बाद, तो आपको एक्सपेक्टेडली प्लॉट पे तकरीबन बीस से पच्चीस लाख रुपया प्रॉफिट एक्सपेक्टेड है। ये अजम्पशन है मेरी, बाकी अब देखते हैं with the passage of time markets को कैसे एवेल्युएट करती है अपने आप को, लेकिन इतना मेरे एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेशन है कि जिस डेवलपर के साथ, जिस लोकेशन के साथ और जिस ब्रांड वैल्यू के साथ न्यू मेट्रो सिटी अपने आप को मार्केट में लॉन्च कर रहा है, उसके लिहाज से देखा जाए तो न्यू मेट्रो सिटी एक बहुत ही हाईली डिमांडेड प्रोडक्ट होगा। आज भी, छः माह बाद भी, साल बाद भी और दो साल बाद भी ये मार्केट एवोल्यूशन है मेरी पाँच मरला प्लॉट की। आपके आपके ज़हन में जो भी सवाल हैं पाँच मरला प्लॉट को लेकर या किसी और कैटेगरी के प्लॉट को लेकर, तो लाजमी कमेंट बॉक्स में बताएं। मैं ट्राई करूँगा आने वाली वीडियो बाकी रिमेनिंग Size जो प्लॉट के हैं, जिसमें सात है, आठ है, दस है, चौदह है और एक कनाल के plots हैं, इन पे भी डिटेल वीडियो बना सकूँ। So viewers, this was it from today. अगर आपको किसी भी सोसाइटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा मेरी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।